नमस्कार विध्यार्थी मित्रो यूटूब लर्न संस्क्रिती चैनल मा आपनू स्वागत छे। मित्रो आजे आपने दोरण अग्यार संस्क्रुत विशाई मा उग्निस्मु गद्य होलीकोत सवह अर्थात होडीनो उत्सव आ गद्यनो अभ्यास करीशू। मित्रो महा कवी कालिदासे कहियू छे के उत्सव प्रिय खलू जनाहा अर्थात मानसोने उत्सव तहवार खुबज प्रिय होय छे। उत्सव एटले आनंदनो अवसर। अखुट साधन सामाग्री धरावता मानवीना जिवनमा तो कदाच प्रति दिन उत्सवनो वातावरन होय जचे। पन जिवनना सामाण्य दिवसोमा साधनुना अभावे संगर्ष मैं जिवन जिवता मानवी माटे उत्सवनो दिवस विशेश दिवस बनी रहे छे। क्यामके उत्सवना दिवसे ते पुताना सामाण्य जिवनने विश्रीने बुलीने विशियस आनंद अनु भवतो होय छे। आम मानो मात्रने माटे उत्सव आनंद आपनारो बनी रहे छे। उत्सवने मनाववा माटे ना निर्धारित आचार विचारो छे। प्रत्यक उत्सवना प्रशंगे मात्र व्यक्तिगत रिते आनंद प्राप्तिनो उपक्रम करवाने बदले सामुहिक रुपे आनंदनी प्राप्ति थाई तेवी व्यवस्था गुठववानी फरज पाडवामा आवे छे। आ कारणे साधना भावती पिडित व्यक्ति पन उत्सवना आनंदनी भागिदार बनी शक्ति होय छे। आ प्रकार्नी ग्यवस्ता हुलिकोत्सव नी उजवनीमा पन वनी लिवामा आवे छे। प्रस्तुत शंपादित पाठमा गुरु सिष्यनो सम्वाद। ते सम्वादमा हुलिकोत्सव अने तेना पारंपारिक इत्यास नो परिचै क्यांद्र स्थाने छे। उत्सवनी उजवनीमा मात्र व्यक्ति गत आनंदनी प्राप्तीनु जलक्ष होतु न थी। परंतु आनंदनी उजवनी साथे दान अने तपनो अवसर पन प्राप्त थाय छे। आरिती उत्सवनी उजवनीने मानविय जिवननों उतकर्ष साध्वाना साधन तरीक पन जोवी जुईए। मित्रो बिजु कि दरेक उत्सवनी पाचर कोई एक धार्मिक के वैग्नानिक कारण छुपायलू होए छे। तेने खरेखर आपने जानुवू जोईए। तो मित्रो आजे होलिक उत्सव नामनों जे गद्य छे। ए गद्यमा पन आपने जे होडिना उत्सवनों जे पारम पारिक इतिहास छे। तेने जानुवानों प्रहेत्न करीशु तो आवमित्रो आपने गद्य जोईए गद्यमा मित्रो सिष्य अने गुरुनों सम्वाद आपेलों छे। सिष्य पुताना गुरुने प्रश्ण करे चे। को आयम नाम होलिक उत्सव। नाम शब्दन वर्थसे खरे खर। नाम एटले खरे खर। कह अयम अयम एटले आ होली कोज सव। अने कह सुछे आ होली कोज सव। सुछे च अहीं च अयम आयाती। संदीचे बिटाच्च प्लस अयम आयाती च एकले अने अयम एकले आ उत्सव। कदा आयाती क्यारे आवे छे। आ उत्सव क्यारे आवे छे। क्यारे जवाबुमां गुरु कहे छे। होली काया उत्सव अर्थात होली कोज सव। सह ते फालगुन मासस्य एकले फागन महिनानी पूर्णी माया एकले पुनमना ती थो एकले दिवसे अने आयाती एकले आवे छे। ते एकले के होली नों तहिवार भागन महिनानी पुनमना दिवसे आवे छे। सिश्य कहे छे। कहो च्वारी का एम होली का एम एकले आ होली का एकले कौन छे। गुरु कहे छे होली का नाम एका स्त्री एक स्त्री छे। च एकले अने साइ एकले ते होली का नाम एक स्त्री छे। अने ते हिरण्य कशीपू हो एकले हिरण्य कशीपू नाम ना असुर राजस्य। दैत्य राजनी असुर राजनी अने भगी नी ये बहन छे आ होलीका कौन छे तो के हिरण्य कशिपु नामना असुर राजनी बहन छे सिश्य कहे थे किम क्रुतम हुली कया हुली कया एटले हुली काये किम क्रुतम सुं कर्यू के हुली काये सुं करेलू ये नो जे थी तश्या एटले तेना नाम तो हो एटले नाम थी हाँ हुली काये सुं करेलू के जे थी तेना नाम थी उत्सव अयम अयम इतले आ अने उत्सव प्रवर्तते उजवाई छे आ हुलीकाए सुंक करेलू के जित्ती तेना नाम थी आ उत्सव उजवाई छे त्यारे गुरू सिस्यने कहे छे एवम ही एटले खरेखर एवम एटले आम अने सुरुयत एटले सांभडवामा आव्यू छे खरेखर आम सांभडवामा आव्यू छे के हिरन्य कशिपू नामकश एटले हिरन्य कशिपू नामना देत्यश एटले देत्यनों प्रहलाद नामकः एटले प्रहलाद नामनों एक पुत्रह आसित एक पुत्रह तो हिरण्य कसिपु नामना देत्यनो प्रहलाद नामनो एक पुत्र हतो शह शह एकले ते नित्यम एकले हर दर्रोज हम्मेशा परमेश्वरम एकले परमेश्वनु ने ध्यायन ध्यान धर्तो हतो अने भक्ति मयम एकले भक्ति पुर्ण व्यवहारं करोती स्म व्यवहार करतो हतो बक्ति शत्रवे एकले भक्तिना शत्रू कौन तो के दैत्य राज आयो एकले दैत्य राज ने एकले के हिरन्य कशिपुने सह ते व्यवहार हो एकले व्यवहार नरोज तेस्म गमतो नहतो भक्तिना सत्रू देत्य राजकोन तो के हिरन्य कशिपूने ते व्यावार प्रहलादनों व्यावार गमतो नहतो अतह आथी शह एकले तेने स्वकियम एकले पोताना भक्तम पुत्रम एकले भक्त पुत्रने मारी नाखवा माटे अनेक धा अनेक प्रयत्नम क्रुत्वान एकले प्रयत्नो करिया हता परमेश्वर रक्षित हो एकले परमेश्वर्थी रक्षायलो प्रहलाद हो एकले प्रहलाद कथम अपी कोईपन रिते मरनम नग्रतह मृत्यू पाम्यो नहीं अन्ते अन्तमा चेवटे तम एकले तेने दाहेन एकले अगनीथी सर्गावी ने मारी तुम एकले मारी नाखवानू अत्वा मारी नाखवा माटे मायावी नी एकले मायावी एवी होलीका नामनी एकले होलीका नामनी स्वकियाम एकले पोतानी भगीनी एकले बहनने हिरन्य कशिपू एकले हिरन्य कशिपू ए अन्ये प्रेरियत प्रेरी अर्थात के प्रेरना आपी जे पूतानी बहन चे होलिका त्यने आ प्रहलादने मारी नाखवा माटे प्रहरना आपी त्यारे सिस्य कहे छे कथम क्याम होलिकाम एव होलिकानेज हिरन्य कशिपुः प्रहरी यत हिरन्य कशिपुः प्रहरी क्याम होलिकानेज हिरन्य कशिपुः प्रहरी इतले मायावी हुलीका अगनी रक्षायली हती ती अर्थाद के तेने अगनी शडगावी सकतो नहतो त्यारे सिश्य कहेछे ततह पची कीम संजातम सुथयू पची सुथयू त्यारे गुरु कहेछे हिरन्य कशिपू प्रेरी ता एकले के हिरन्य कशिपू थी प्रेरेली अत्वा प्रेरा आयेली हुलीका एटले हुलीका एक दा एटले एक वार फालगुन मासस्य एटले फागन महिनानी पुर्णीमाया एटले पुनमना तिथो एटले दिवशे प्रहलादम एटले प्रहलाद ने अंके अंके एटले के पूताना खोडामा अंके शब्दन और्त शे अंके एटले पूताना स्थापी इत्वा एटले बियसाडीने अग्णो एटले अग्णीमा अने प्राविशत एटले प्रवेशी होली का एक वार भागन महिनानी पुनम्ना दिवसे प्रहलाधने पूताना खोडामा बियसाडीने अग्णीमा प्रवेशी पर्मिश्वर क्रुपया एकले पर्मिश्वर नी क्रुपाथी होलिका एकले होलिका दगधा एकले बड़ी गई पर्मिश्वर नी क्रुपाथी सु थयू तो के होलिका बड़ी गई न तू प्रहलाद पन प्रहलाद ने कहीं थयू नहीं प्रहलाद हो प्लस्तु प्रहलाद तो तथिव तेवीजरिते सुरक्षित हो प्रहलाद ने कई थयू? नहीं हुलीका तो बडी गई पन प्रहलाद ने कई थयू? नहीं हुली काई यहा एटले हुली का दाहे न एटले दहन थी भक्त सिरोमने प्रहलादस्य एटले प्रहलादनी सुरक्षया एटले सुरक्षा थी प्रशन थैला पर्मेश्वर भक्ता पर्मेश्वर ना भक्त जनू ततह त्यार्थी प्रभुत्ती लईने प्रती वर्षम दर वर्षे होलीको उत्सवम एतले के होलीनो उत्सव अनु भाव्यनती एतले मनावे छे के होलीका अग्णिने अंदर प्रवेश करियो अने ते पूते अग्णिनी अंदर सडगी गई परंतु प्रहलाद ने कसु थयू नथी अत्वा कसु थयू नहीं अने आथी प्रहलाद जिवित बची गयो अने तेथी जे एम ना भक्त जनो हता परमेश्वर ना है प्रशन थैने त्यार्थी लईने दर वर्षे आहोडीनो उत्सव उजवे छे सिस्य कहे छे अश्मे एकले आ कार्यायो एकले कार्य माटे आ कार्य माटे हुली कया एकले हुली काये कथम एकले केम ફागन मासનी पुर्णिमानू अत्वा के पुनमनो दिवस ज्विचारियो थ्यारे गुरु कहे छे प्राचिन कालात एव प्राचिन कार्थीज फालगुन मासय चेल्ची एटले के पुनमना दिवसे जनाहा एटले लोको नव सश्चे इश्टी, नव इटले नवा, सश्चे इटले धान्यनों अने इश्टी इटले अग्नी, नवा धान्यनों अग्नी कुरुवंतिस्म, स्वाडी, नव इटले नवा, सश्चे इटले धान्यनों अने इश्टिम, इटले यग्नों कुरुवंतिस्म करता हता अर्थात के प्राचिन समय थीज फागन महिनानी पुनमना दिवसे लोको नवा धान्यनों यग्न करता हता तस्याम एटले ती नव सश्चेश्टो एटले के नवा धान्यना यग्नमा हुलीका प्रहलादम आदायो एटले प्रहलादने लईने अग्नों प्राविसत एटले अग्नीमा ब्याठी हती मित्रों कहवानों मतलबिवो के जारे हुलीका प्रहलादने लईने अग्नीमा प्रवेसी ती पहला थीज गोडिनों उत्सवतों मनाववामा जावतो हतो पन तेनु नाम हतु सु नाम हतु नवा धान्यनों यग्न इलेके जे नव धान्य पाक्तु तेनों यग्न करवामा आवतो तेने नव सश्चेष्टी इवनाम अप्वामा आवतो हतु अगर सिश्य कहेचे कीम नाम नव सश्चेष्टी खरेखर अन नवा धान्यनों यग्न सुँ छे त्यारे गुरु कहेचे नवे ही एटले नवा तयार थैला सश्चे ही एटले धान्य थी क्रियमा नाम एटले करवामा आवतो एटले के नवा पाकेला नवा तयार थैला धान्य थी करवामा आवतो अने इश्टी ही एटले यग्न जने सुखेवामा आवे नव सश्चेष्टी नवा धान्यनों यग्न अने कथ्य तेट वाय छे अस्मा कम देश हो आपनो देश के वोची क्रुशी प्रधान हो वर्तते के वोची खेती प्रधान ची आपनो देश खेती प्रधान ची अत्रत्याहा एटले अहिना जनाहा एटले लोको प्रायह एटले मुटा भागे ध्रीवारम एटले ब्यवार क्रुशिम कुर्वनती खेती करेची अहिनालोको एटले कि आपना भारत देशनालोको लगभग वर्षमा बेवार खेती करे चे वर्षायाम एटले वर्षारूतुमा तथा सरदी एटले सरदुमा वर्षारूतुमा ने सरदुमा शरदी एकले सरद रूतुमा क्रुताया एकले करेली क्रुष हो फलम एकले खेतीनु फड प्रायो हो एकले मुटा भागे फालगुन मासे एकले फागन महिनामा अने प्रात्यत एकले प्रात्त थाये छे जे सरद रूतुमा खेती करवामा आवे चे तेनु जे फड चे तेनु जे पाक चे एकाया महिनामा मिडवाई चे फागन महिनामा मिडवाई चर तात के प्रात थाये चे तत ते सश्य रूपम धान्य रूपे धान्य रूपी फलम फड जनाहायले लोकू ते धान्य रूपी फड पाक ने लोकू प्रथमम पहला अगनी देवाय अगनी देवने अने समर पयंती अरपन करे चे ज़े स्रदरूतु मां ज़े धान्य खेतरों मां वाव्यू हुए अन्य ते फागन महिनामा तेनों पाक नव धान्य प्राप्त थाये चे तेने लोको सु करे चे पहला अगनी देवने समर पित करे चे ततह पछी परस्परम एटले एक बीजाने वितिलिय एटले वहची ने पछी एक बीजाने वहची ने एक बीजाने आपी ने स्वपभोगायो पूताना वप्रास माटे अने कल्प यंदि एटले विचारे छे कि जे नवू पाके छे सरद्रोतुमा वाववामा आवेलू धान्य फागन महिनामा जे पाके छे एपाकेला धान्यने पहला अगनी देवने अरपन करवामा आवे छे अने 25 सुकरे छे लोको एक बीजाने वहचे छे अने पोते उप्योगमा ले छे ओके मित्रो तो आजनो आ लेक्चर आपने अही सुधी राखिया छे आगर बीजा भागमा फरी मरी छू जो कोई मुश्केली होई कोई वाक्यमा शब्दमा तो मने कमेंट करीने कमेंट बॉक्समा अवस्चे जनाव सू ओके मित्रो धन्यवाद